तो आज के अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप लोगों को कि जैसे कि aquarium में heater तो आप सभी लोग लगाते ही होंगे, और anti general aid, anti fungus या कई सारी मेडिसिन्स हैं aquarium से रिलेटेड जो कि आप सभी लोग और हम सभी लोग खरीद के रख सकते हैं और रख लेते हैं, चाहे aquarium की शॉप हो या अपने घर पे शौकिया तौर पे aquarium रखे हुए हों। तो सबसे मेन चीज़ यहाँ पे जानने वाली ये होती है कि हमारे पास heater भी है, हमारे पास जनरल एड भी है, हमारे पास एंटीज भी है, एंटी फंगस भी है और साल्ट वगैरह सब कुछ तो ले लिए। लेकिन मैंने इन सभी चीज़ों के बारे में पिछ, अपने पिछले वीडियोस में कई सारे वीडियोस बनाए थे जिसमें आप सभी लोगों को बताया था इनका यूज़ कैसे कर रहे हैं। ठीक है, heater के बारे में बताया था, heater कैसे लगाते हैं, दवाइयाँ दिखाई थी कि ये दवाइयाँ कब कौन सी किस काम में आती हैं। लेकिन मैंने देखा कि शायद आप लोगों को ये नहीं पता होगा कि इनका उपयोग कब करना है, heater को लगाने की ज़रूरत कब पड़ती है, क्योंकि अभी तक मैंने अपनी शॉप में कोई भी heater नहीं लगाया है अपने किसी भी aquarium में। चाहे मेरे पास गोल्ड फिशेस रखी हैं, carp fish हैं, चिचिल्ड फिशेस भी हैं, शिवरम है, ऑस्कर्स है। मेरी वो बड़ी वाली ऑस्कर को भी मैंने कोई भी heater नहीं लगाया है। मेरे पास parrot fishes हैं, उन पर भी मैंने किसी प्रकार का कोई भी heater नहीं लगाया। तो आज मैं बताने वाला हूँ इनको मेन heater की ज़रूरत कब पड़ती है और आपको दवाइयाँ कब देनी चाहिए, क्योंकि अब मुझे ऐसा लग रहा है कुछ फिशेस को अब ज़रूरत पड़ रही है। तो आप लोगों को दिखाता हूँ उन फिशेस की एक्टिविटीज़ की जब मछलियाँ इस इस तरह से अपनी एक्टिविटीज़ करने लगे, उनकी हलचल चेंज होने लगे, तो आपको उस टाइम पे उनकी केयर करने की ज़्यादा ज़रूरत होती है, उनको मेडिसिन देने की ज़रूरत होती है और आपको उस पर heater लगाने की ज़रूरत पड़ती है, या कौन सी दवाई डालने के बाद आपको heater लगा देना चाहिए। तो चलिए देखिए अपने फिशेस की हरकत और आप भी अपने मछलियों की हरकतों को पहचानिए कि आपकी मछलियों की कैसी पोजीशन है, उन्हें देख के आप पहचानिए कि उन्हें heater की ज़रूरत है, दवाई की ज़रूरत है या क्या करना चाहिए। तो देखते रहिए इस वीडियो को।
सबसे मेन चीज़, जैसे कि ये आप रेड ज्वेल फिश देख रहे हैं और इसके जो पंख हैं पीछे वाले एकदम से सिकुड़ रहे हैं। पहली निशानी तो ये होती है मछलियों के पंखों का सिकुड़ना। मछलियाँ जब अपने पंख सिकुड़ने लगे तो आप समझ जाइए कि मछली अब कमज़ोर हो रही है और उसे अब प्रॉब्लम हो रही है, उसे आपको मेडिसिन की। और ठंडी में अगर ऐसी हरकत कर रही है, शांत जगह में बैठ रही है और पंख अपने सिकोड़ रही है, तो या तो फिर उसे आपको heater लगाने की ज़रूरत है। लेकिन इसी के साथ में देखेंगे आप कुछ फिशेस हैं ये और ये सेवरम है, इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है इन्हें अभी प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इनको धीरे धीरे प्रॉब्लम हो जाएगी। आप यहाँ पे देख रहे हैं ग्रीन टेरर, इनके पंख भी बिल्कुल तरीके से सिकुड़े हुए हैं और शांत धीरे धीरे बैठ रही हैं जेल वगैरह। अब इनको heater लगा देना चाहिए। वो वहाँ पे आप देख रहे होंगे एक बहुत ही कोने में बैठी हुई है फिश, वो भी ज्वेल फिश है। इस कंडीशन में या इस तरीके से आपकी कोई भी फिश हो रही है तो आप उस पर heater लगा दीजिए अपने aquarium में। और heater लगाने के साथ में आप जरा सा जनरेटर करीब पाँच दस बूंद। फिर आपको बताता हूँ, जैसे कि कुछ हार्ड फिशेस होती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं red tail shark होती है,
red tail shark को मैंने carp fish के साथ रखा हुआ है और इसी में कुछ एल्बिनो शार्क भी हैं। तो आप लोग देख रहे हैं इसमें इनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेरी इस शार्क फिश को अभी कई सारे वाइट स्पॉटेड हो गए थे और दाने निकल आए थे, लेकिन इनमें मैंने एंटी फंगस डाला और जनरल एड, और फिर दो तीन दिन बाद थोड़ा सा पानी चेंज किया और heater मैंने अभी भी इस पर कोई भी नहीं लगाया। आप लोग देख सकते हैं यहाँ इसमें कहीं भी heater नहीं लगा हुआ है। और इस मछली की सारी मछलियों की कंडीशन एकदम ठीक हो गई। जो red tail shark fish हैं, अभी जब तक ठंड स्टार्ट हुई थी, जैसे अभी बीच में ठंड एकदम स्पीड पकड़ते हुए जब कंटिन्यू अपनी स्पीड पे आ गई, तो शुरू शुरू में रेड टेल जितनी भी शार्क थी जो इधर उधर अभी घूम रही है मजे से, ये सारी की सारी शार्क यहाँ कोने में चिपक के घुसी हुई थी और फिर भी मैंने इस पर heater नहीं लगाया। मैं सोचा वेट करता हूँ, अगर इनमें कुछ प्रॉब्लम ज़्यादा होती है तो फिर मैं इसमें heater लगा दूंगा, लेकिन देखा तो ये मछलियाँ भी अपने आप ही ठीक है, अब घूमने फिरने लगी। पहले सिकुड़ रही थी एक ही जगह और मैंने heater नहीं लगाया, पानी का टेम्परेचर भी वैसा का वैसा ही है और ये मछलियाँ अब कॉर्प हो या शार्क है या red tail shark है, सभी की सभी एकदम से बढ़िया हैं। अब यहीं पे देखते हैं अपनी टिम फाइल बार को। इसमें एल्बिनो टिम टिम फाइल बार और सिल्वर टिम फाइल बार दोनों डली हुई हैं और इनकी भी कंडीशन आप लोग देख रहे हैं एकदम से ठीक है। इस भी टैंक में कोई भी heater, किसी भी प्रकार का heater नहीं, ना ही इसमें कोई मेडिसिन डालने की जरूरत पड़ी है मुझे, ना इन मछलियों को कोई फंगस लगा किसी भी प्रकार का और ना इनको कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए, मैं अभी बताता हूँ मेरे यहाँ का टेम्परेचर कितना है और इस पानी का टेम्परेचर कितना है, कितने पानी में मछलियाँ अपने आप को सर्वाइव की हुई हैं और मेरे एरिया में ठंड भी कितनी पड़ रही है। यहीं पे आते हैं, देखते हैं मिल्की कॉर्प हैं, इन्हें भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई और इनके टैंक में भी कोई भी heater नहीं लगा हुआ है और ये भी बहुत बढ़िया से हैं और ना ही अपना इनका मूवमेंट चेंज हुआ, ना ही इनका कोई बिहेवियर चेंज हुआ और ये वैसे ही एकदम चमकदार है, ना ही इनमें कोई स्पॉट आए और ना ही इनको कोई प्रॉब्लम हुई। इसके लिए मैंने इसमें भी कोई heater का उपयोग नहीं किया और मुझे लगा आप सब लोगों को बता देना चाहिए कि कितनी ठंड ये मछलियाँ बर्दाश्त कर पा रही हैं। इस प्रैक्टिकल के चक्कर में मैंने इस साल तो अपने किसी भी टैंक में कोई भी heater लगाया ही नहीं। फिर आप लोग इस पर देखते हैं, इसमें रेड कैप है, oranda red cap है, जिसकी कंडीशन भी आप लोग देख रहे हैं, इसके पंख वगैरह पूरे एक्टिव हैं, फिश भी एकदम से एक्टिव है। इसी में साथ में एक शुभांकिन है। इस टैंक में भी किसी भी प्रकार का कोई भी heater नहीं लगा हुआ है अभी तक। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, मैंने अपने aquarium में थर्मामीटर लगाया हुआ है जिसमें मॉली फिशेस हैं। तो आप लोग देख पा रहे होंगे टेम्परेचर कितना है। तो आप लोगों को अगर नहीं समझ में आ रहा तो बता देता हूँ, सोलह डिग्री सेल्सियस है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं सोलह डिग्री सेल्सियस है मेरे यहाँ के पानी का टेम्परेचर। और इस पानी में भी मॉली फिशेज हैं, आप लोग देख रहे हैं मॉली फिश भी एकदम से चमक रही हैं। और इस पर भी मैंने कोई दवाई नहीं डाली है, ना ही इनका कोई ट्रीटमेंट किया है। और ये मछलियाँ भी काफ़ी एक्टिव हैं, खाना भी खा रही हैं और इनको भी कोई भी heater लगाने की, कोई भी दवाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। देखिए ये वही ऑस्कर है जो मेरे पास बहुत दिनों से है और ये इसकी भी देखिए, आप स्किन भी देख सकते हैं, मूवमेंट भी इसका देख सकते हैं, इसकी आईज भी देख सकते हैं। मैंने इसमें भी किसी भी तो ये मेरा वही वाला aquarium है जिसमें मैंने रिवर सैंड डाली हुई है और ये जो रॉक्स वगैरह पड़े हुए हैं ये भी रिवर के हैं, नॉर्मल नदी जो लोकल नदियाँ होती हैं, लोकल पॉन्ड होते हैं अपने यहाँ आसपास के तालाब नदी, वहाँ की ही ये बालू है और वहीं के ये पत्थर हैं। इसमें मैंने कुछ मछलियाँ डाली हुई हैं, जैसे फायर माउथ आप देख रहे हैं, पैरेट देख रहे हैं, ग्रीन टेरर है और कुछ एल्बिनोस टिमफाइल बार हैं। इन्हें भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, लेकिन इन्हें कब लगाना पड़ता है, अगर ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके मछलियों के कलर फीके पड़ने लगे सबसे पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे पूंछें सिकुड़ने लगे, तीसरे नंबर पे मछलियां एक जगह जाके बैठने लगे, एक साथ चिपकने लगे आपस में और एक कोने में घुसने लगे, चौथे नंबर में मछलियों की आंखों में वाइट स्पॉट आना और उनकी बॉडी में सफ़ेदपन आना। लेकिन आपको ध्यान देना है, ये सब भी होने से पहले मछलियां एक संदेश देती हैं, मछलियां एक कोने में छुप के बैठने लगती हैं और हलचल कम करती हैं, बहुत ही कम ऊपर आती हैं। इस कंडीशन में ही आपको heater लगा देना चाहिए और हल्की सी एंटीच और साथ में जनरल एड की कुछ बूंदें डाल देनी चाहिए, जिससे कि आपकी मछलियां बीमार ना होने पाए। इस चीज़ को आपको गेस करना है कि आपकी मछलियों में मूवमेंट कब ख़राब हो रहा है, कब वो अपने जगह से भटक रही हैं और वो घूम फिर ढंग से नहीं रही हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि क्या करना चाहिए और कब करना चाहिए। क्या है कि अगर बहुत सारी फिशेस ऐसी होती हैं जो ठंडे पानी की मछलियां होती हैं, आप लोग उन्हें भी गर्म पानी में रख देते हैं तो उन्हें भी प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि मैंने कई सारे वीडियोज़ में बताया था, एंटी फंगस का यूज़ कभी भी नहीं करना चाहिए बिना मतलब के। इसकी वजह से आप लोग बिना जाने और बिना जानकारी के एंटी फंगस डाल देंगे, उससे भी मछलियों को आपके प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद में जनरल एड ही एक ऐसी दवाई है aquarium की जिसे आप डाल देंगे तो आपके aquarium में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, सिर्फ मतलब कि उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। और प्रॉब्लम होगी ये कि आपकी दवाई खत्म हो जाएगी बिना ज़रूरत के अगर आप उसका उपयोग करते हैं। तो इसीलिए मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोग जब भी इस चीज़ का उपयोग कीजिए, जब भी आप अपने aquarium में heater लगाइए, आप पहले अपनी फिशेस को देख लीजिए, आपकी फिशेस कितने डिग्री सेल्सियस तक तापमान सहन करने की क्षमता रखती हैं। दूसरे चीज़ नंबर पे देख लीजिए, आपकी मछलियाँ बीमार हों तो ही आप उन्हें कोई भी दवाई या ट्रीटमेंट करने की कोशिश कीजिए। सबसे बड़ी चीज़, आप जब भी मछलियाँ लाइए एकदम स्वस्थ मछलियाँ लाइए। जब भी अपने aquarium फिशेस डालिए, जॉन सी फिश जिस ग्रुप की उसी ग्रुप में डालिए। और जब आप aquarium में मछलियाँ लाने वाले हों उसके पहले ही आप हफ्ते भर, तीन दिन चार दिन पहले aquarium का पानी तैयार कर लें। aquarium के पानी तैयार करने के वीडियोस मेरे वीडियो लिस्ट में जाएंगे तो आपको आराम से मिल जाएंगे। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, ये वीडियो जो मेरे होते हैं नॉर्मल यूज़र से लेके एक शॉपकीपर तक देखते हैं और उनके लिए तक होते हैं, तो उन्हें भी मैं सजेशन ये देना चाहूँगा, जब भी आप कहीं बाहर से मछलियाँ मंगाइए तो मछली मंगाने के पहले ही अपने aquarium में पानी तैयार कर लीजिए, उसके बाद ही मछलियाँ मंगाइए। मछलियाँ जब भी आएँ स्वस्थ मछलियाँ आएँ। अगर।